तो दोस्तों सबसे पहले तो आप यहाँ पे पेमेंट प्रूफ देख सकते हैं। दोस्तों ये लोन हमको मिला है shriram finance की तरफ से, को भी बड़े लोन अमाउंट की जरूरत है तो दोस्तों ऐसे में आप shriram finance के अंदर इजीली लोन अप्लाई कर सकते हैं। shriram finance की मदद से आपको 15 लाख रुपए तक का पर्सनल लोन मिल जाता है। अगर मैं shriram finance के रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करूँ तो 12% से इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट हो जाता है। अगर मैं लोन के टाइम ड्यूरेशन की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 5 साल तक के लिए पर्सनल लोन मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते और देख लेते shriram finance में लोन कैसे अप्लाई किया जाता है। अगर आपका लोन यहाँ से अप्रूव हो जाता है तो उस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर कैसे ट्रांसफर करेंगे।
shriram finance के अंदर लोन अप्लाई करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर भरेंगे, यहाँ पे अपना पिन कोड भरेंगे, यहाँ पे आप अपना लोन अमाउंट भरेंगे। ऐसे आपको डिटेल्स भर देना है। यहाँ पे एक ऑप्शन से अप्लाई नाउ, आप अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी मोबाइल नंबर आप प्रोवाइड कराएंगे उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे भरेंगे। वेरीफाई एंड प्रोसीड आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप अपना ओटीपी भरेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप अपना पिन नंबर भरेंगे, नीचे एक ऑप्शन है कंटिन्यू, आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और आपकी कुछ डिटेल्स आएगी, जैसे कि आपका फर्स्ट नेम, आपका लास्ट नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पे आप पेज को स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी भरेंगे। ईमेल आईडी भरने के बाद यहाँ पे देखिए लोन टर्नओवर, आप कितने टाइम के लिए लोन लेना चाहते हैं, तो 12 महीने, 24 महीने, 36 महीने और 48 महीने तक हम यहाँ पे लोन ले सकते हैं। तो जितने टाइम ड्यूरेशन की आपको नीड हो वो टाइम ड्यूरेशन आप यहाँ पे भरेंगे। तो यहाँ पे मैंने अपनी सभी डिटेल्स भर दी है। नीचे एक ऑप्शन से कंटिन्यू, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे का एड्रेस रहेगा वो शो करेगा। यहाँ पे अपना एरिया भरेंगे, पेज को आप थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको रेजिडेंट ऑफ सेम एड्रेस, अगर आप उसी एड्रेस पे रहते हैं जो ऊपर आपका एड्रेस है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। यहाँ पे आपको बताना होगा घर आपके खुद का है या रेंट से रहते, तो हमारा खुद का है। कितने टाइम से आप रह रहे हैं वो यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन चुनेंगे। यहाँ पे आपको अपना ऑक्यूपेशन बताना होगा, सैलरीड है तो सैलरीड, सेल्फ एम्प्लॉय है तो सेल्फ एम्प्लॉय, आप कोई प्रोफेशनल है तो प्रोफेशनल के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो हम सैलरीड है, सैलरीड के ऊपर क्लिक करेंगे। नीचे एक ऑप्शन से कंटिन्यू, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स भरना होगा। यहाँ पे कंपनी का नाम भरेंगे जिस कंपनी में आप काम करते हैं। यहाँ पे अगर आपके पास कोई ईमेल आईडी है वो भरेंगे, आप कितने टाइम से काम कर रहे हैं वो भरेंगे, यहाँ पे कितना आपको एक्सपीरियंस है वो भरेंगे, कितना आपको मंथली सैलरी मिलता है वो भरेंगे। यहाँ पे आपको बताना होगा सैलरी आपको कैसे मिलता है, अगर आपको बैंक में मिलता है तो बैंक, चेक मिलता है तो चेक, कैश मिलता है तो कैश, तो हमारा बैंक में आता है। एग्जिस्टिंग ईएमआई, अगर आपका कोई ईएमआई चल रहा है तो वो अमाउंट यहाँ पे आप भरेंगे। तो यहाँ पे मैंने अपनी सभी डिटेल्स भर दी है। नीचे एक ऑप्शन इनेबल हो जाएगा प्रोसीड, आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आप डन के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप डन के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी कि आपको लोन क्यों चाहिए, आपका कितना सैलरी है, आपके फादर का नाम क्या है, और उनको लगता है कि आपको लोन देना चाहिए तो आपके मोबाइल नंबर के ऊपर एक लिंक आएगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आगे की प्रोसेस आपको करनी होगी।
तो दोस्तों हमारा केवाईसी क्लियर हो चुका है और हमको shriram finance की तरफ से लिंक आ चुका है। दोस्तों ये लिंक सिंगल आईडी पे ही वर्क करता है, तो आपका अगर लोन क्लियर होगा तो आपके भी मोबाइल नंबर पे कुछ ऐसा लिंक आ जाएगा। इस लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे आपके लिए जो भी लोन ऑफर रहेगा वो यहाँ पे आपको शो कर देगा। तो दोस्तों इस लोन को लेने के लिए आपको तीन स्टेप करनी होगी और दोस्तों ये पैसा आपके बैंक अकाउंट में सिर्फ तीस मिनट के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आप इस चेकबॉक्स के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है गेट your loan now, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो कर देगा। यहाँ पे हमारे लिए तीन टाइम फ्रेम आ चुके हैं, तो तीनों टाइम फ्रेम में से आप किसी एक के ऊपर क्लिक करके वो वाला टाइम फ्रेम चुन सकते हैं। यहाँ पे अगर आपको चौबीस महीने के लिए लोन चाहिए तो आपका ईएमआई इतना रहेगा। अगर आप इस लोन को अठारह महीने के लिए लेंगे तो आपका ईएमआई इतना रहेगा। अगर आप इस लोन को बारह महीने के लिए लेंगे तो आपका ईएमआई इतना रहेगा। तो जोन सा भी प्लान आपको सही लगे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे चेक बॉक्स लगाएंगे, यहाँ पे एक्सेप्ट now के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही एक्सेप्ट now के ऊपर क्लिक करेंगे तो श्री राम के साथ जो भी मोबाइल नंबर आप वेरीफाई कराएंगे उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे भरेंगे। नीचे एक ऑप्शन से वेरीफाई, आप वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना आधार का फोटो अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप फ्रंट इमेज अपलोड करेंगे, यहाँ पे बैक इमेज अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे टेक ए फोटो, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। Then उसका इमेज कैप्चर करेंगे। फिर आप यहाँ पे पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे, नीचे एक ऑप्शन से कन्फर्म, आप कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको बताएगा कि जो आधार कार्ड आपने अपलोड किया है उसी एड्रेस पे आप रहते हैं। तो अगर आप उसी एड्रेस पे रहते हैं तो आप पहले वाले पे क्लिक करेंगे। अगर आपका कोई डिफरेंट एड्रेस है तो नीचे वाले पे क्लिक करेंगे। मेरा सेम एड्रेस है तो हम ऊपर वाले के ऊपर क्लिक करेंगे। नीचे एक ऑप्शन है नेक्स्ट, आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना सेल्फी अपलोड करना होगा। तो सेल्फी अपलोड करने के लिए टेक फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे, आपका सेल्फी अपलोड करेंगे। जैसे ही आप अपना सेल्फी वेरीफाई कर लेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे जितने टाइम के लिए आप लोन लेंगे वो शो करेगा, कितना लोन अमाउंट है वो शो करेगा, कितना ईएमआई रहेगा वो शो करेगा। तो आपको ये सारी चीजें एक्सेप्ट है तो यहाँ पे आप एक चेकबॉक्स लगाएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन है एक्सेप्ट, आप एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी बैंक डिटेल्स वेरीफाई करनी होगी। तो यहाँ पे आप अपनी बैंक का आईएफएससी कोड भरेंगे, यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर भरेंगे, यहाँ पे अपनी बैंक का नाम चुनेंगे, यहाँ पे अकाउंट होल्डर का नाम भरेंगे। अगर दोस्तों आप किसी और बैंक अकाउंट में लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे देखिए इंटर अदर बैंक अकाउंट, आप इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से अपना बैंक भी बदल सकते हैं। तो मैं इसी बैंक अकाउंट में पेमेंट लेना चाह रहा हूँ। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है यूज अबव
Bank account, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपना बैंक वेरीफाई कर लेंगे तो दोस्तों यहाँ पे shriram finance का लोन एग्रीमेंट आएगा। तो यहाँ पे आप इसको पूरा नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल होने के बाद यहाँ पे आपकी काफी सारी डिटेल्स रहेगी। यहाँ दोनों पे चेक बॉक्स लगाएंगे। नीचे एक ऑप्शन से एक्सेप्ट, एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे भरेंगे। नीचे एक ऑप्शन से वेरीफाई, वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपना लोन एग्रीमेंट वेरीफाई कर देंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको ऑटो डेबिट सेट करना होगा। तो नीचे एक ऑप्शन से अथोराइज बैंक, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अथोराइज बैंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो ई मैंडेट सेट करने के लिए आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे। तो आप अपना नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड चुनेंगे, तो हम हमारा डेबिट कार्ड रखेंगे। यहाँ पे आपको अपनी बेसिक डिटेल्स भरनी है। नीचे एक ऑप्शन से रजिस्टर्ड, आप रजिस्टर्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही रजिस्टर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ देर प्रोसेस लेगा, आपको कुछ देर वेट करना है। दोस्तों यहाँ पे जो भी आप डेबिट कार्ड नंबर देंगे आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पे भरेंगे, अप्रूव के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप अप्रूव के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ देर प्रोसेस होगा, आप वेट करेंगे। जैसे ही दोस्तों आपके लोन का प्रोसेस हो जाएगा तो ये फाइनली मैसेज आपको कुछ इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे आपका लोन रेफरेंस नंबर शो करेगा, यहाँ पे आपका जो भी लोन अमाउंट रहेगा वो शो कर दिया जाएगा। लोन फाइनली हमारे बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया गया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी काफी अच्छी लगी होगी और आपको इजीली समझ आया होगा कि shriram finance के अंदर लोन कैसे अप्लाई किया जाता है, कैसे आपको प्रोसेस करनी होती है, कैसे आप उस पैसे को अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर करते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।